तो क्या summerslam के प्रीमियम लाइव इवेंट के बाद WWE ने ऑलरेडी हम सभी के लिए हिंट्स ड्रॉप कर डाले हैं कि Roman Reigns कंपनी से ब्रेक लेंगे। वेल इंपीरियम के अंदर भी फिलहाल सिर्फ सभी के सभी मेल मेंबर हैं, लेकिन क्या एक फीमेल मेंबर ऐड होगी, ऐसे कुछ टीज हुआ है। अगला कौन होगा? रैंडी ऑर्टन the rock को मिला एक बहुत ही मैसिव चैलेंज summerslam के लिए, और भी अपडेट्स में जाने के लिए मिलेगी इस वाली वीडियो के अंदर। So hello everybody and welcome back to new video. देखो इन सभी अपडेट्स के बारे में तो हम लोग बात करेंगे, लेकिन Seth Rollins, Finn Balor, इन दोनों का मैच भी होगा summerslam के अंदर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए। तो एक बड़ा क्वेश्चन ये भी है क्या Finn Balor New Champion बनेंगे? वेल ऐसा मेरा नहीं, ऐसा एक हॉल ऑफ फेमर का कहना है कि यस Finn Balor को हरा देना चाहिए Seth Rollins को। So without wasting any time let's begin this video. Well पहले मैं वीडियो को शुरू करने वाला हूं हमारे अगले रैंडी ऑर्टन के साथ में। WWE कंपनी के अभी से एक बंदे को अपना अगला रैंडी ऑर्टन कंसीडर कर रही है ना। तुम लोग यही कहोगे यार तो कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा है, अगला रैंडी ऑर्टन कोई हो ही नहीं सकता कंपनी के अंदर। देखो I agree, लेकिन एक बात होती है ना कि कंपनी को अपना एक अगला बंदा चाहिए जो कि इस चीज को कैरी कर पाए। तो रिसेंट टाइम में जो बात है सामने बताया जा रहा है पॉसिबली जो ग्रेसन वॉलर है ना, WWE उन्हें पुराने रैंडी ऑर्टन की तरह बुक कर रही है। ऑर्टन की थीम क्या है? लेजेंड किलर वाली। ग्रेसन वॉलर को लेजेंड्स के खिलाफ ही कंपनी बुक कर रही है। इवन जिन लोगों को नहीं पता है रिसेंट टाइम में ग्रेसन वॉलर ने एक मैसिव चैलेंज the rock को दे डाला उनके ग्रेसन वॉलर इफेक्ट शो के लिए, और कहा भैया summerslam प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए जो चैलेंज है वो इशू कर रहे हैं the rock के लिए। देखो बाकी आने वाले टाइम में क्या होता है, अब the rock appear होते हैं या फिर नहीं होते हैं, फॉर श्योर उनकी चॉइस है। लेकिन तुम्हारा क्या इसको लेकर रिएक्शन अगर कंपनी ग्रेसन वॉलर को अपना अगला वाइपर, वाइपर तो नहीं, एक अगला लेजेंड किलर कंसीडर कर रही है, अपना ओपिनियन तुम लोग शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। अच्छा, जो इसके बाद वाली अपडेट है वो इस बार दी इंपीरियम के बारे में जुड़ी है। ऑफकोर्स इंपीरियम फैक्शन एक बहुत कमाल का डोमिनेटिंग फैक्शन है। रिसेंटली रॉ के एडिशंस के अंदर भी हमने उनकी डोमिनेशन देखी है। ऊपर से जो गंथर है वो तो ड्रू मैकिंटायर के खिलाफ अपनी चैंपियनशिप भी डिफेंड करेंगे summerslam के अंदर। लेकिन फाइनली गंथर ने रिसेंट टाइम में बात रिवील कर डाली है कि अभी फिलहाल देखो हैं तो हमारे पास तीनों मेल मेंबर, अगर फीमेल मेंबर की जरूरत पड़ती है तो किसकी तरफ जाएंगे। यहाँ पर होता है कि स्पोर्ट्स कीड़ा की तरफ से वाला इंटरव्यू होता है गंथर का, और गंथर से कहा जाता है कि मान लो अगर आने वाले टाइम में आप जजमेंट डे के साथ फ्यूड करते हो, आपके सामने रिया रिप्ले पड़ जाती है, तो भैया आपको एक फीमेल मेंबर की जरूरत पड़ेगी। तो गंथर कहते हैं देखो अभी फिलहाल वो चीज सिचुएशन पे डिपेंड करती है, और अगर हमें चूज करना हुआ हम लोग एकदम बातचीत करके चूज करेंगे, और मुझे लग रहा है हम लोग ईयू स्काई या शार्लेट फ्लेयर के साथ जाएंगे अपने न्यू मेंबर बनने के लिए। अब देखो ऑफकोर्स शार्लेट फ्लेयर को तो मुझे लगता ही ऐसा जरूरत है अभी फिलहाल इंपीरियम की, वो अपने आप में इंडिविजुअली एक बहुत अच्छी स्टार है या फिर पॉपुलर सुपरस्टार है, लेकिन मुझे लग रहा है ईयू स्काई का एडिशन फैक्शन के अंदर एक बहुत अच्छा बहुत पॉजिटिव बूस्ट होने वाला है दोनों के लिए, इंपीरियम फैक्शन के लिए भी और ईयू स्काई के लिए भी, क्योंकि मुझे लग रहा है अगर इंपीरियम को और थोड़ा बड़ा फैक्शन बने तो ऑफकोर्स उन्हें फीमेल सुपरस्टार की जरूरत पड़ेगी ताकि पूरी तरीके से डोमिनेशन कर पाए। और I guess EU sky बहुत पिक अच्छा रहने वाली है। तुम्हारा क्या ओपिनियन है, कि तुम्हें लगता है कि ईयू स्काई को आने वाले टाइम में ज्वाइन करना चाहिए इंपीरियम को? इसके बाद वाली जो अपडेट है इस बार सेकंड लास्ट अपडेट है Seth Rollins के मैच के बारे में जुड़ी, जो कि बैलर के साथ होगा, और ये मैच होने वाला है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के लिए। अब चैंपियनशिप मैच वैसे बेसिकली रीमैच है मनी इन द बैंक के प्रीमियम लाइव इवेंट का, लेकिन होता क्या रिसेंट टाइम के अंदर हमारे फॉर्मर WWE सुपरस्टार या फिर कह लो हमारे एक WWE हॉल ऑफ फेमर जो बोले रहे हैं, जो कि डी वन डडली के साथ में एक टैग टीम भी थे, वो इस बात को रिवील करते कि उनके अकॉर्डिंग इस साल के summerslam के प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर जब ये रीमैच होने जा रहा है ना, तो विक्ट्री इस बार जरूर Finn Balor की होनी चाहिए। वो कहते हैं देखो अगर मुझे मौका मिलता है कि मैं Finn Balor Seth Rollins में से किसे चूज करूंगा तो मैं जाऊंगा Finn Balor के साथ में, रीजन है उनकी इंटरनल स्टोरी डेमियन प्रीस्ट के साथ में जो फिलहाल फिन बैलर का सीन चल रहा है कि वो mister money in the bank holder है, तो उस चीज़ को, उस कैमियो को, उस केमिस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए कंपनी को एक काम करना पड़ेगा, उन्हें फिन बैलर को चैंपियन बनाना पड़ेगा। वो अलग बात है कि रिया रिप्ली ट्राई कर रही है भैया दंगा फसाद ना हो जाए इन लोगों के बीच में, लेकिन फिर भी अगर बन जाते किसी भी तरीके से फिन बैलर चैंपियन तो वो चीज़ फॉर श्योर उनके साथ होने ही वाली है। इवन यहाँ पर वो ये बात भी क्लेम करते हैं कि शायद सेथ रॉलिंस जिस तरीके से अपने आप को वर्क हॉर्स बताते हैं, जिस तरीके से एक्चुअल में उन्हें वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप को डिफेंड करना चाहिए था, उस तरीके से रॉलिंस डिफेंड नहीं करने टेलीविजन के ऊपर, और इसीलिए सेथ रॉलिंस को उस चैंपियनशिप को हारना चाहिए और फिन बैलर को बनना चाहिए न्यू चैंपियन। देखो मैं फिन बैलर वाली स्टोरी से पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हूँ, but I don't think so कि सेथ रॉलिंस ने अपनी एक चैंपियन बनने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कंपनी के अंदर सही से नहीं, नहीं निभाई है। आई मीन ये कहना मुझे थोड़ा वाहियात लगेगा कि सेथ रॉलिंस ने जिस तरीके से चैंपियनशिप डिफेंड किया एनएक्सटी के अंदर, इधर जाके उधर जाके लाइव इवेंट्स के अंदर, तो मुझे लगता नहीं सेथ रॉलिंस किसी भी तरीके से अपने कहते हैं ना जिम्मेदारियों से पीछे भाग रहे हैं एज वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन। बाकी देखो ये कुछ बातें भी फिलहाल कहीं हैं बोले रहे नहीं, तुम्हारा क्या इसको लेकर ओपिनियन है तुम लोग शेयर कर सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। ऑफकोर्स अनडिस्प्यूटेड चैंपियन यानी कि रोमन रेंस के बारे में जुड़ी है। अब Roman Reigns SummerSlam premium live event के अंदर कंपीट करेंगे जे उसो के साथ में, लेकिन तुम्हें ऑलरेडी बात बता दूं, लगे ऐसा रहा कि कंपनी एक ब्रेक के लिए या फिर पॉसिबली रोमन रेंस के डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी की एब्सेंस के लिए प्रिपरेशन कर रही है। जिन लोगों को नहीं पता है आने वाले टाइम में जो डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रीमियम लाइव इवेंट्स होंगे जिसमें फास्ट लेन और पेबैक इंक्लूड है, एज पर नाउ उसके अंदर रोमन एडवर्टाइज नहीं है। तो बताया जा रहा है बैक स्टेज के ऊपर काफी लोगों का ये बिलीव है कि मे बी जस्ट एक साइन हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी या फिर इवन जो रोमन रेंस है वो एक कंपनी से ब्रेक लेना चाहेंगे। अब फिलहाल ये बात कंफर्म नहीं कि रोमन रेंस सही में ऐसा ब्रेक व्रेक लेके कंपनी से गायब हो जाएंगे या फिर कोई और सीन यहाँ पर होने वाला, लेकिन हाँ ये कुछ बात है जो कि मुझे लगा बतानी चाहिए कि आने वाले इन कुछ प्रीमियम लाइव इवेंट्स के लिए रोमन एडवर्टाइज नहीं है। तो बहुत सारे लोगों का बैक स्टेज के ऊपर ये बिलीव है कि maybe Roman Reigns is going on vacation. By the way that is it for today video. और हाँ वेकेशन जाने का मतलब ये भी नहीं कि वो चैंपियनशिप ही आ जाएंगे। चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है इस वाली वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना, चैनल को बेल नोटिफिकेशन को भी कर दो ऑन। अब मैं तुमसे मिलता हूँ आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.